हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है Coreldraw में एक रेट्रो Comic Text Effect को कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, अभी मैं एक टेक्स्ट टूल लेता हूँ। टेक्स्ट टूल लेके इधर कर्सर क्लिक किया मैंने। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, टाइप करना है। तो इसके लिए क्या है, कुछ टाइप कर लेता हूँ मैं। कैप्स लॉक को ऑन रखा है। सो इतना टाइप करने के बाद अभी क्या है, पिक टूल लेता हूँ, लेके इसका जो फॉन्ट स्टाइल है ये चेंज कर लेता हूँ मैं। अभी देखो इसको क्या है, थोड़ा बोल्ड फॉन्ट लिया मैंने। सो बोल्ड फॉन्ट लेने के बाद अभी इसका जो फॉन्ट साइज है एक हंड्रेड रखता हूँ, थोड़ा बड़ा कर लिया मैंने। सो इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है, अभी ये जो साइन है इसको थोड़ा चेंज करना है मुझे। अभी इसको क्या है, ऐसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या करता हूँ, इधर क्लिक करके इसका जो स्टाइल है थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मैं। तो देखो भी ये थोड़ा स्क्वायर में आ गया अभी। तो इसको क्या है, थोड़ा बड़ा भी करना है मुझे। उससे पहले अभी मैं क्या करता हूँ, इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। इस टेक्स्ट का क्या है कलर येलो में थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, होल्ड करके इस शेड को लेता हूँ मैं। सो अभी टेक्स्ट को क्या रहता है, आउटलाइन नहीं रहता है, तो इसके लिए एक आउटलाइन क्रिएट करता हूँ। ब्लैक में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन कलर करके बोलता हूँ, तो ब्लैक कलर आ गया अभी। अभी इसका जो लाइन थिकनेस है इसको बड़ा कर लेता हूँ। अभी ये क्या है, इधर पेन टूल है, तो इसमें आके अभी मैं क्या करता हूँ, एक फोर पॉइंट रखा है मैंने। अभी इन सबको मुझे सेपरेट करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल के प्रेस करता हूँ। कंट्रोल के प्रेस करने से क्या हो गया, ये ब्रेक हो गया, अभी सब अलग अलग हुआ है। तो इसको क्या है, ऐसे और एक बार क्लिक करता हूँ। क्लिक करके इसको क्या है, थोड़ा ऐसे रोटेट कर लेता हूँ। और एक बार रोटेट किया मैंने, समझो भी एक थर्टी डिग्रीज रोटेट किया है मैंने इसको। तो अभी इसको क्या है, थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। फॉन्ट साइज क्या है, थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, इसे छोटा करके इस तरफ लाता हूँ। तो इधर रख दिया मैंने। समझो भी इसको, समझो एटी पॉइंट रखता हूँ। और इस, इस फॉन्ट को क्या है, फिर से एक नाइन्टी रखता हूँ। तो नाइन्टी रखने के बाद इसको क्या है, और एक बार क्लिक करो, रोटेशन का ये आता है। तो इसको अभी मैं क्लॉकवाइज लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लिया है, यानी फिफ्टीन डिग्रीज स्नैप हुआ है। तो अभी इसको क्या है, इस तरफ रखता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको इधर लाता हूँ। इधर लाने के बाद इसको क्या है, थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसमें क्या है, मुझे एक हाफ टोन पैटर्न क्रिएट करना है। तो उसके लिए क्या है, एक रेक्टेंगल लेता हूँ। ये क्या है, रेक्टेंगल टूल है। सो अभी एक रेक्टेंगल लिया मैंने। सो इस रेक्टेंगल को लेने के बाद अभी इसको क्या है, एक कलर देता हूँ। समझो अभी एक रेड शेड दिया मैंने। देने के बाद अभी क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल लेता हूँ। ये क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल है। इसको क्या है, इधर से क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करके लेना है, तो ऐसे स्ट्रेट में आता है। देखो अभी ये ट्रांसपेरेंट बन गया। अभी इसका जो आउटलाइन है, इस आउटलाइन को रिमूव करना है मुझे। तो उसके लिए इधर क्रॉस मार्क में आके माउस राइट क्लिक करना है, सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ। तो देखो अभी ये आउटलाइन रिमूव हो गया अभी।
अभी इसको क्या है, मुझे हाफ टोन पैटर्न क्रिएट करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इफेक्ट में आता हूँ। इफेक्ट में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर कलर ट्रांसफॉर्म करके है, इधर हाफ टोन पैटर्न में आता हूँ। अभी क्या है, इधर ऐसे डायरेक्टली आ गया। अगर समझो आपके पास पुराना वर्जन है तो उसमें आपको क्या करना पड़ता है, कन्वर्ट टू बिटमैप करके आप बाद में हाफ टोन कर सकते हैं। देखो अभी इसको ओके बोल दिया मैंने, ऐसा आ गया। अभी अगर समझो अभी मैं अंडू करता हूँ, अगर समझो आपके पास पुराना वर्जन है तो आपको क्या करना है, पहले बिटमैप में आना है, कन्वर्ट टू बिटमैप बोलना है। अभी एक बार बिटमैप होता है। अभी इसको क्या है, रेजोल्यूशन थोड़ा कम रखा है मैंने, समझो अभी ये 75 है। और इसको क्या है, कलर क्या है, कलर मोड इसको सी एम आई क्या रखा है, एंटीलाइज को एक्टिव है, ट्रांसपेरेंट को एक्टिव रखना है, रख के अभी मैं ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये बिटमैप हो गया। अभी बिटमैप करने के बाद इधर एफेक्ट्स में आना है। एफेक्ट्स में आके आपको क्या करना है, इधर कलर ट्रांसफॉर्म में आके हाफ टोन पैटर्न में आना है। आने के बाद इधर आप क्या है ऐसे प्रीव्यू देख सकते हैं। अभी समझो इसमें क्या है, इस सबको क्या है, टॉप में जो भी सयान, मजेंटा, येलो और ब्लैक को क्या है जीरो रखा है मैंने। और इसका जो ये मैक्सिमम डॉट रेडियस है इसको अभी थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं। तो देखो भी ऐसा कम हो रहा है, आपको जितना चाहिए उतना आप इधर रख सकते हैं। तो देखो भी ये समझ में आ गया आपको। इस तरह क्या है, अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो आप क्या है बिटमैप करके करना है। अभी समझो इसको डायरेक्ट, अभी समझो इधर नया वर्जन में क्या है, हम डायरेक्टली एफेक्ट्स में आके आप क्या है कलर हाफ टोन में इधर हाफ टोन लेता हूँ, लेके इधर डायरेक्ट हम इसको दे सकते हैं। तो इसको थोड़ा डॉट साइज थोड़ा कम कर लेता हूँ। अभी ये सयान है, इसको रिमूव कर दिया मैंने। अभी इसको ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है और एक एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। अभी इसको और एक बार क्लिक करो, क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे रोटेट करता हूँ। समझो भी ये 30 डिग्री रोटेट हुआ है। अभी इसको और एक एक डुप्लीकेट करता हूँ। इसको क्या है एक 15 डिग्री रोटेट कर लिया मैंने। अभी इसको और एक एक कॉपी रखता हूँ इसे। अभी देखो इन सबको डुप्लीकेट करने के बाद इन सबको आपको क्या करना है, कन्वर्ट टू कर्व करना है। अभी नया वर्जन में क्या है, डायरेक्टली आप पावर क्लिप कर सकते हैं, लेकिन जो पुराने वर्जन में है इसको कन्वर्ट टू कर्व करना पड़ेगा आपको। तो अभी इसको क्या है, माउस राइट क्लिक से ऐसे ड्रैग करके इसके अंदर लाके छोड़ देता हूँ। पावर क्लिप इनसाइड बोल दिया मैंने। उसी तरह क्या है इसमें आता हूँ, सब में एक बार क्या है ऐसे आप पावर क्लिप कर लो आप। सो इसमें लेता हूँ अभी, अभी इसको क्या है इसमें लेता हूँ। सो इतना करने के बाद अभी इस पोर्शन को थोड़ा जूम करता हूँ। पहले इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे क्लिक करना है। थोड़ा इसको जो साइज है इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ मैं, करके ऐसे लेता हूँ। तो इसको देखो अभी कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर की तरफ क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। सेम आपको इधर रिपीट करना है, थोड़ा बड़ा करके ऐसे थोड़ा नीचे लेता हूँ। देखो अभी इसी तरह इसमें आता हूँ, थोड़ा इसमें भी क्या है बड़ा करके ऐसे थोड़ा नीचे लेता हूँ। ये समझ में आ रहा है आपको। कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर लेता हूँ।
सो इन सब पे ऐसे ही करना है आपको। सो देखो भी ऐसा इसको थोड़ा नीचे लेके इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर क्लिक करता हूँ तो ये क्या है फिनिश एडिटिंग होता है। तो इतना होने के बाद अभी मुझे क्या करना है, इसमें इसको शैडो देना है मुझे। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर शैडो में आता हूँ। ये क्या है शैडो टूल है। इसमें क्या है बहुत सारे टूल्स कवर होने जा रहे हैं, आप एंड तक ज़रूर देख लेना। सो अभी इसको क्या है ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो भी इसका एक शैडो आ गया। अभी ये स्प्रे थोड़ा ज़्यादा है, इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं। समझो अभी एक फिफ्टीन है तो थ्री रखता हूँ मैं, थोड़ा कम कर लिया मैंने। और इसका जो ट्रांसपेरेंसी है ये फिफ्टी है, समझो अभी और थोड़ा कम करना है तो अभी एक फोर्टी बोलता हूँ तो और थोड़ा कम हो गया। अभी इसी को मुझे इन सब पे कॉपी करना है तो उसके लिए भी मैं क्या करता हूँ, इधर आई ड्रॉपर में आओ, आने के बाद एट्रीब्यूट आई ड्रॉपर करके है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इधर जो भी प्रॉपर्टीज है इन सबको क्या करो आप रिमूव कर दो। सो ट्रांसफॉर्मेशन में आता हूँ, इसमें भी कुछ नहीं रखना है आपको, अभी सिर्फ इफेक्ट कॉपी कर लेता हूँ मैं। सो अभी क्या है, कौन सा इफेक्ट है, हमको शेडो कॉपी करना है, इसको लेता हूँ, लेके अभी आपको इधर एक बार क्लिक करना है तो ये कॉपी हो गया। अभी इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी सब में क्या है ऐसे शेडो आ गया। ये आपको समझ में आ गया कौन सा भी प्रॉपर्टीज क्या है ऐसे आप कॉपी कर सकते हैं। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलो आप तो ग्रुप हो गया। सो इतना ग्रुप करने के बाद अभी क्या है, एक पॉलीगॉन टूल लेता हूँ। ये क्या है पॉलीगॉन टूल है, इसको ऐसे ड्रैग किया मैंने। सो इसका जो साइड है इसको थोड़ा ज़्यादा कर लेता हूँ मैं, ऐसे लिया। लेने के बाद अभी इसमें क्या है डिस्टॉर्ट टूल में आता हूँ, इधर क्या है डिस्टॉर्ट करके टूल है, इसको आता हूँ। इधर क्या है पुश एंड पुल डिस्ट्रक्शन करके है, तो इसको क्या है क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो भी ऐसा आ गया। इसको क्या है थोड़ा ओवल शेप कर लेता हूँ ऐसे। सो ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है इस तरफ रखता हूँ, रख के इसको थोड़ा छोटा करता हूँ। छोटा करने के बाद अभी इसको क्या है एक येलो शेड दिया मैंने। अभी इसको पेज डाउन कर लेता हूँ, शिफ्ट पेज डाउन करना है तो ऐसे नीचे आ जाता है। देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। इसको और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है और एक ऐसे साइड में लेके माउस राइट क्लिक करता हूँ तो देखो अभी एक कॉपी बन गया। इसको क्या है एक ब्लैक कलर देता हूँ, इसको पेज डाउन करना है तो देखो अभी नीचे आ गया। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके आउटलाइन रिमूव करता हूँ। इधर क्रॉस मार्क पे राइट क्लिक करना है तो देखो अभी आउटलाइन रिमूव हो गया। अभी इसी को क्या है और एक एक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके इसको क्या है और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और इसका हाइट भी क्या है थोड़ा ज़्यादा कर लेता हूँ ऐसे, तो इस तरफ लेके आता हूँ। इसको क्या है एक रेड शेड देता हूँ। देने के बाद अभी इसको शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ। अभी क्या है इसको थोड़ा ऐसे साइड में लेता हूँ, साइड में लेके इसका शेड क्या है थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मैं। थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, होल्ड करके इधर क्या है थोड़ा लाइट शेड देता हूँ।
तो देखो भी ऐसा आ गया। अभी क्या है इसको ऐसे क्लिक करके ड्रैग करके इसको क्या है और एक एक कॉपी करके इसको भी ब्लैक कलर देता हूँ। देखिए शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो देखो भी ऐसे नीचे आ गया। अभी क्या है इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे क्लिक करना है, दोनों सिलेक्ट हुआ है। अभी थोड़ा ऐसे राइट में लेता हूँ तो देखो अभी इन दोनों को भी क्या है कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ये ग्रुप भी हो गया अभी। सो इतना करने के बाद अभी मुझे क्या करना है, इसके लिए एक, अ, फिर से एक हाफ टोन पैटर्न क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मुझे क्या करना है, एक एलिप्स टूल लेता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए लिया मैंने। सो अभी इसको क्या है एक ब्लैक कलर फिल करता हूँ। अभी इसको क्या है सराउंडिंग में ब्लर करना है। अभी इसमें डायरेक्टली आप क्या है इधर, अ, इफेक्ट में आके इसको क्या है आप डायरेक्ट ब्लर बोल सकते हैं। अगर पुराना वर्जन है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इधर बिटमैप में आके पहले क्या है कन्वर्ट टू बिटमैप करना है। सो बिटमैप हो जाएगा। अभी देखो इसको क्या है रेजोल्यूशन थोड़ा कम रखा है मैंने, इसको कम रखने से क्या है डॉट्स आप बड़ा क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी इसको कम रखा है मैंने। अभी इसको ट्रांसपेरेंट भी एक्टिव रखना है, रख के इसको ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये क्या है बिटमैप हो गया। अभी अभी इसको क्या है इफेक्ट में आके इसको क्या है ब्लर बोलता हूँ। ब्लर में आने के बाद गेशियन ब्लर बोलना है। तो देखो अभी इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं, इस ब्लर का जो साइज है इसको थोड़ा कम कर लिया मैंने। सो इतना लेने के बाद इसको क्या है ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये ब्लर हुआ है। अभी इसको आपको क्या करना है, फिर से इफेक्ट में आके कलर ट्रांसफॉर्म करके है इधर हाफ टोन पैटर्न बोलता हूँ। हाफ टोन में आने के बाद आपको क्या करना है, अभी देखो ये डॉट्स का साइज क्या है थोड़ा बड़ा आ रहा है, इसको आपको जितना चाहिए उतना आप ऐसे रख सकते हैं। तो देखो अभी भी इतना लेता हूँ मैं, लेके इसको क्या है ओके बोलता हूँ। तो इसको क्या है थोड़ा बड़ा करना है आपको। अभी इसको क्या है पेज डाउन करता हूँ, पेज डाउन करके और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ऐसे। सो देखो भी ये आपको समझ में आ रहा है। सो इतना लेने के बाद अभी इसको और एक, एक इफेक्ट देना है मुझे, रेज जैसा इफेक्ट देना है। अभी देखो ये फ्री हैंड टूल है, फ्री हैंड टूल लेके इधर क्लिक करता हूँ, क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे थोड़ा लाइन बढ़ा लिया मैंने। तो अभी इसका जो थिकनेस है इसको एट पॉइंट कर लेता हूँ। एट पॉइंट करने के बाद देखो अभी ये क्या है एजेस क्या है ऐसे कर्व जैसा आपको दिख रहा है, ऐसा कुछ आपको कर्व आ रहा है तो आपको क्या करना है इधर फिर से इधर पेन आउटलाइन पेन में आना है। आउटलाइन पेन में आने के बाद आपको क्या करना है इधर एज क्या है इसको स्क्वायर कैप करता हूँ। सो इसको रख के अभी मैं ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। सो अभी मुझे क्या करना है, इस लाइन को क्या है ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ ऑब्जेक्ट में आता हूँ। ऑब्जेक्ट में आने के बाद कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। बोलने के बाद शेप टूल लेता हूँ, इन सबको सेलेक्ट करो वापस, सेलेक्ट करके प्लस बोल देना। तो देखो अभी सब बीच में क्या है ऐसे एक पॉइंट आ गया। अभी इधर भी क्या है ऐसे एक पॉइंट आया है। तो अभी मैं क्या करता हूँ इसको एक बार सेलेक्ट करो, जो कॉर्नर का पॉइंट है इसको डबल क्लिक कर लेता हूँ, यानी डिलीट हो जाता है वो। तो देखो भी अभी इसको भी क्या है ऐसे इस पॉइंट को ऐसे डिलीट कर देता हूँ मैं। अभी देखो इसमें क्या है नंबर ऑफ कॉपीज मुझे क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं विंडोज़ में आता हूँ। विंडोज़ में आके इधर क्या है डॉकस में आना है। डॉकस में आने के बाद आपको क्या है ट्रांसफॉर्म में आना है। ट्रांसफॉर्म में आने के बाद अभी देखो ये क्या है पोजीशन सिलेक्टेड है। अभी इसको रोटेट करना है मुझे, रोटेट लेता हूँ। अभी समझो अभी मुझे एंगल क्या है एक टेन डिग्रीज देना है।
आप इधर नंबर ऑफ कॉपीज ज़्यादा भी रख सकते हैं, अभी के लिए वन रख के आपको दिखाता हूँ मैं। और इधर क्या है, इसको सेंटर से रोटेट करना है तो सेंटर इधर एक्टिव करो आप। सो अभी इसको अप्लाई बोलता हूँ, वन कॉपी है इधर। सो अभी इसको अप्लाई करता हूँ तो देखो भी ऐसे ये कॉपीज बन रहा है। अभी इतना क्रिएट करने के बाद अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या है कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने के बाद अभी इस ऑब्जेक्ट को क्या ऐसे सेंटर में लाता हूँ, इधर लाके इसको क्या है थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। इसको थोड़ा छोटा किया मैंने। छोटा करने के बाद अभी इसके लिए एक बैकग्राउंड कलर भी देता हूँ मैं। अभी देखो इधर रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके इधर क्या है क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो एक रेक्टेंगल लिया मैंने। सो इसको क्या है अभी मुझे एक कलर देना है, तो अभी एक रेड शेड दिया मैंने। देने के बाद अभी इसको क्या करता हूँ, इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ। इधर क्या है इंटरेक्टिव फिल टूल है, इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी देखो ये लीनियर में है तो रेडियल कर लेता हूँ और एक बार ऐसे क्लिक करके ड्रैग करो आप और इसको थोड़ा मूवमेंट करो आप, सेंटर में ऐसे स्नैप होता है, होने के बाद ऐसे ड्रैग करता हूँ। सो अभी इस पॉइंट को क्या है एक रेड शेड देता हूँ और इस पॉइंट को क्या है थोड़ा मरून शेड देना है मुझे। रेड में थोड़ी देर तक आप होल्ड करो, होल्ड करके आप क्या करो इधर ऐसे मरून शेड आप दे सकते हैं। तो अभी इसको क्या है शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो ऐसे नीचे आ गया। अभी इसको आप क्या करो, इस जो लाइन्स हमने बनाए थे इसको क्या है व्हाइट कर लेता हूँ। व्हाइट करने के बाद इसको भी आपको क्या करना है थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। थोड़ा बड़ा करने के बाद अभी इसको क्या है कंट्रोल पेज डाउन करेंगे तो क्या होता है एक एक करके ऐसे नीचे जाएगा ये। अगर आप शिफ्ट पेज डाउन करेंगे तो टोटल नीचे जाता है। तो देखो भी ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो ये क्या है एक रेट्रो डिज़ाइन बन गए है। सो अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।